हेलो नमस्कार दोस्तों मैरा हुई यह साल आप सबका बहुत बहुत सवाथ करता हूँ हमारे अप्टेक हिंदी चैनल में दोस्तों आज का जो वीडियो इस वीडियो में हम कंपेर करने वाले हैं रेड्मी नोट से प्रो का जो मोबाइल है उसका हम नोकिया 6.1 प्लस के साथ कं मत्ता का यह दौनों मॉबाइल में लेना चाहीं नहीं रहे से घ्री लात रहता हूं चलिए हमसमाज का स्भेशा को अप सी यह बहुत बता कर लेगा हूए हम स्फेशार्स भूरा देखना है और बात करते हैं Nokia 651 प्लस का प्राइस है वह आप मामले में रेडमी की बात करते हैं तो यह एक्जार रुपए और यहां पर बात करते हैं Nokia 6.1 की तो यह एक हजार रुपए आपको ज्यादा प्गरG अगर नोकिया का पर्चेस करते हैं मोबाइल आप लोग अब यहाँ पर बात करते हैं रेम की तो दोस्तों देख लिए रेडिमी नोट से प्रो में जो रेम है वह चार जीवी रेखने को मिलेगा इंटर्नल इस्टोरेज चोट जीवी और साथ में आप लोग एक्सलेंडेबल म लगा सकते हैं रेडिमी में आप लोग लगा सकते थे 256 जीवी तक के और यहाँ पर हम अगर लगाते हैं नोग्यापाचेस करते हैं तो इसमें आपको 400 जीवी तक के एक्सिरेंडेबल स्लॉट मिलता है अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं इसके चामरे के बारे में त एक भाई 48 MP का है और दुसरा जो क्यामरा है वो 5 MP का आपको देखने को मिल जाता है और बात करते हैं Redmi Note 7 Pro का फ्रंड क्यामरा तो फ्रंड क्यामरा जो है वो 13 MP देखने को मिल जाता है अब इसको हम compare करेंगे Nokia 6.1 Plus से तो Nokia 6.1 Plus का जो camera है वो आप लोगों को back panel में दो देखने को मिलेगा एक 16 Megapixel का और दूसरा है 5 Megapixel का और बात करते हैं इसके front camera की तो front camera भी आप लोगों को 16 Megapixel देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप लोग समझ गए कि आपको camera कौन सा बेस्ट देखने को मिल रहा है अब यहाँ पर हम बात करते हैं दोस्तों बैटरिक की तो जो बैटरिक है Redmi Note 7 Pro में आप लोगों को 4000 Megapixel की देखने को मिलती है और इसको compare करते हैं हम Nokia 6.1 Plus से तो Nokia 6.1 Plus में आप लोगों को बैटरिक 1000 MHz कम देखने को मिलेगी यानि कि 3060 MHz की बैटरिक Nokia 6.1 Plus के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है अब जोस्तों बात करते हैं प्रोसेसर की यानि कि Redmi Note 7 में जो प्रोसेसर है वो आप लोगों को new देखने को मिलेगा और आप लोग Nokia का mobile purchase करते है 6.1 Plus तो उसके अंदर old वाला जो प्रोसेसर है वो आप लोगों को देखने को मिलता है तो यहापे मैंने आप लोगों को पूरा यहापे Redmi Note 7 Pro के बारे में knowledge दिया तो देख लिए यह remote से फाइदी यह है कि आप लोग अपनी डिच टीवी को कंट्रोल कर सकते है और जितने भी आपके setup box से उसको कंट्रोल कर सकते है AC, FAN वगरे सारा कुछ कंट्रोल कर सकते है Redmi Note 7 Pro के mobile से और यहापे हम compare करते है Nokia में तो Nokia में यह system दिया गया नहीं है अब यहापे हम बात करते हैं देख लिए दोस्तों इसका जो operating system है वो क्या है तो Redmi Note 7 बेज जो operating system है उसके अंदर आप लोगों को Android Pie 9.0 के उपर दिया गया है और इसको compare करेंगे हम Nokia 6.1 Plus से तो Nokia का 6.1 Plus है उसके अंदर जो Android version है वो Android Oreo 8.1.0 का है यानि की old वाला है और यहापे हम compare करते है Redmi से तो Redmi में आपको नई वाला देखने को मिलता है 9.0 का पाइक अपडेट अब यह हो गया है अब यहापे बात करते है चार्जिंग के बारे में तो देख लिए दोस्तों चार्जिंग का जो केबल है दोनों में आपको type C केबल देखने को मिलेगा जो की एक हास बात है और यहापे एक बात यह निकल क्याती है सेंसर की तो जो सेंसर है Redmi Note 7 Pro के camera के अं और आपको कौन सा लेना चाहिए तो यहापे मैंने futures तो आप लोगों को बता दिया हूँ तो आप लोग भी समझ गया है कि बेश्ट कौन सा मुबाइल होने वाला है तो यहापे आप लोगों को Redmi Note 7 Pro लेना चाहिए तो यहापे मैंने आप लोगों को पूरा compare करा हूँ और मे झाल झाल